Hello friend, मैं अनूप आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल programmerplatform पर। सो फ्रेंड, आप कैसे हैं? आए हो बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज का हम लोग सेशन स्टार्ट करते हैं, जो कि आज का सेशन है operating system. मैं operating system के बारे में थ्योरी तो बताऊंगा ही, लेकिन आज मैं आपको एमसीक्यू भी कराऊंगा। मतलब मैं पहले एमसीक्यू करवाता था, आज पहले थ्योरी करवाऊंगा, उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है। फिर आपको हर operating system, जितने भी operating system types of operating system है वो सब दिखाऊंगा। फिर मैं आपको उसमें कुछ ऑब्जेक्टिव भी कराऊंगा। तो वीडियो के एंड तक बने रहे, कोई वीडियो को स्किप ना करे, ठीक है। चलिए तो आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए आज का सेशन जो भी है आपका operating system, तो पहले ये operating system क्या होता है इसके बारे में आपको जानना पड़ेगा। पहले ये operating system क्या होता है इसके बारे में आपको जानना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले तो operating system क्या होता है ये समझिए। operating system जिससे मेरा कोई सिस्टम ऑपरेट हो जाए, ठीक है, मेरा सिस्टम ऑपरेट हो जाए। अब पहली बात ये operating system बना क्यों, पहले ये आपको जानना पड़ेगा, ठीक है। आपको पहले बता दूं कि पहले आपका computer चार्ल्स बेबेज ने बनाया था, father of computer Charles Babbage है। लेकिन चार्ल्स बेबेज ने क्या computer बनाया था, उस computer का नेम था डिफरेंस इंजन। क्या नेम था? डिफरेंस इंजन, ठीक है। और एक था जिसका नेम था एनालिटिकल इंजन, ओके। तो मतलब पहले जो चार्ल्स बेबेज ने computer बनाया था वो एक लुक लाइक का या फिर बोल सकते हैं एक इंजन था, ठीक है, एक इंजन था। हमको उसमें मशीन बनाना था, उसको computer बनाना था। तो computer बनेगा तो फिर उसको ऑपरेट करना पड़ेगा। कोई भी चीज़ अगर आप बस ही चलाते हो तो बस ऑपरेटर चाहिए ना, जिसको हम लोग ड्राइवर बोलते हैं, तो एक तरह से हम उसको ऑपरेटर भी तो बोल सकते हैं ना, ठीक है। तो वहाँ पे हमको ऑपरेटर, operating system चाहिए था। तो operating system कैसे बना, तो आपको पता होगा एक coding लैंग्वेज होता है सी लैंग्वेज, एक सी लैंग्वेज होता है, ठीक है। सी लैंग्वेज से पहला operating system बना था उस समय, जिसका नेम था Unix. क्या नेम था? Unix, ठीक है, जिसका नेम था Unix. मतलब जो Unix आपका है वो अगर आपसे पूछे फर्स्ट operating system जो लैंग्वेज से बना था तो Unix बना था, क्लियर है। मतलब 1932 से 1933 में ये लगभग में आपका ये बना था, ठीक है, सॉरी 1832 से 1833 में, और ये लगभग 1970s में आपका Unix operating system डेवलप हुआ, क्लियर है। तो ये मेरा कुछ operating system का थोड़ा हिस्ट्री था। तो मेरा operating system पहले जनरेट कैसे हुआ, तो पहले मेरा जनरेट हुआ सी लैंग्वेज से। और ये आपसे पूछा जाता है सी लैंग्वेज कौन बनाया था, तो सी लैंग्वेज बनाए थे डेनिस रिचे ने। सी लैंग्वेज कौन बनाए थे? डेनिस रिचे ने। क्लियर यहाँ तक? ठीक है, आगे बढ़ा जाए। ओके चलो, अब देखो मैं इसके बारे में कुछ आपको Unix के बारे में कुछ मैं आपका डिटेल लाया हूँ। जैसे क्या डिटेल है, तो पहला देखिए, Unix is an operating system that is truly the base of all operating system like Ubuntu, Solaris, POSIX, etc. It was developed in 1970s by Ken Thompson, Dennis Ritchie and other at AT&T Bell Laboratory. ये AT&T Bell Laboratory क्या है? ये AT&T Bell Laboratory क्या है, इसको पहले ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये AT&T Bell Laboratory क्या है? ये AT&T Bell Laboratory एक लैब का नेम है जो आपका यूएसए में है, ठीक है। मतलब Unix एक आपका operating system है जो सेम Ubuntu जैसा था वैसा ही है, और ये 1970s में बना हुआ है। क्लियर है? कौन बनाया था? केन थॉम्पसन और डेनिस रिचे ने। क्लियर है? तो ये Unix के बारे में थोड़ा सा आपको डिटेल हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग Linux के बारे में, ठीक है। हम लोग Linux के बारे में देखते हैं, ठीक है। जैसे आपका Unix operating system है वैसे Linux है, Ubuntu है, ठीक है, मैक ओएस है। देख लो मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, Ubuntu, मैक ओएस, जो आपका आई एप्पल के लैपटॉप, एप्पल, एप्पल से लैपटॉप में जो आपका operating system यूज होता है, फिर एम एस डॉस है, और आपको पता है विंडोज आप यूज करते ही हो, विंडोज भी operating system है। तो ये सब कुछ एग्जाम्पल है operating system का जो हम लोग बारी बारी देख रहे हैं, ठीक है। Linux, Linux is an open source Unix like operating system based family on the Linux kernel. देखिए Unix का ही जो फैमिली बोल सकते हैं हम लोग Linux है। Linux कर्नल पर एक ओपन सोर्स Unix जैसा operating system है, आधारित परिवार है। और ओएस कर्नल पहली बार 17 सितंबर 1991 को Linux, Linux टॉरवाल्ड्स द्वारा प्रशासित किया गया था। मतलब अगर Linux का कोई operating system है तो ये कौन है? लिनक्स टॉरवाल्ड्स, और ये अपने ही नाम पे Linux को operating system को रखे हैं। क्लियर है? आगे देखते हैं हम लोग। अब आइए Ubuntu. अभी मैंने Ubuntu के बारे में बता रहा था। देखिए ऊपर Ubuntu क्या है? Ubuntu प्रोनाउंस बुंटू, Ubuntu है ना, उसको बुंटू नाम से प्रोनाउंस किया गया, ठीक है। ये भी क्या है? ओपन सोर्स operating system है, जैसा Linux का डिस्ट्रीब्यूशन है सेम। मतलब आपको यहाँ पे याद रखना है कि operating system कौन कौन सा है और ये कहाँ बना था और कौन बनाया था, ठीक है। आप इसको पढ़ सकते हो। और उसके बाद आइए आपका विंडोज, जो आप विंडोज जानते हो, विंडोज 98, विंडोज वर्जन क्या क्या है विंडोज का, अगर वर्जन लिखा जाए तो Windows 98, Windows XP, Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11 अभी लेटेस्ट में चल रहा है, ठीक है। तो विंडोज 11 तक अभी आपका लेटेस्ट है, ओके।
पूछता है विंडोज विस्टा है कि नहीं, नहीं विस्टा नहीं है, वो आपसे पूछा जाता है, ठीक है। विंडोज क्या है, देखिए Windows is a graphical operating system developed by Microsoft. It allow user to view and store file, run the software, play game, watch video and provide a way to connect to the internet. It was released for both home and computing and professional work. देखो ये क्या बोल रहा है कि विंडोज एक ग्राफिकल operating system है जिसको हम लोग बोल सकते हैं जी यू आई। क्या बोल सकते हैं हम लोग? हम लोग जी यू आई बोल सकते हैं, ठीक है, हम लोग जी यू आई बोल सकते हैं। वेट वेट वेट, आगे बढ़ जाता है, ठीक है, हम लोग जी यू आई बोल सकते हैं, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। और एक आपका इसी के अंदर आता है एम एस डॉस, वो भी ध्यान रखिएगा, उसको सी यू आई कहता है, कैरेक्टर यूजर इंटरफेस। तो आपको दोनों में डिफरेंस पूछेगा तो ये। अब अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे एक लॉजिक लगाना, अगर आपसे पूछे ना पहला operating system जो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा डेवलप किया गया था तो वो था एम एस डॉस। क्लियर है, ध्यान से सुनना। अगर पूछेगा पहला operating system जो आपका लैंग्वेज से या फिर डेनिस रिची ने डेवलप किया था, केन थॉ-, केन थॉम्पसन ने डेवलप किया था, तो वो होगा Unix. और एक मैं आपको बताऊंगा operating system जो सबसे पहला डेवलप हुआ है, वो अभी मैं बताने वाला हूँ क्वेश्चन में। क्लियर है, तो थोड़ा सा बने रहिए, इसको मैं थोड़ा पहले आपको डिटेल कर देता हूँ। विंडोज माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित एक ग्राफिकल operating system है। यह उपयोगकर्ताओं को फाइलों को देखने और संग्रहित करने, सॉफ्टवेयर चलाने, गेम चल खेलने, वीडियो देखने और इंटरनेट से कनेक्ट करने का एक तरीका प्रदान करने की अनुमति देता है। यह होम कंप्यूटिंग और पेशेवर कार्यों दोनों के लिए जारी किया जा सकता है। मतलब आप होम कंप्यूटिंग के लिए विंडोज़ को यूज कर सकते हो, और जो Linux Unix है ये सब ज़्यादातर आपका कंपनी में कुछ काम के लिए यूज होता है, इसलिए विंडोज़ आपका एक मन बोल सकते हैं फ्रेंडली operating system आप अपने लाइक अपने लैंग्वेज में बोल सकते हो। क्लियर है, तो चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या है, अच्छा वो हमें वो ऊपर हो गया है, ठीक है, मैं बता देता हूँ। सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला computer, ठीक है, सबसे अधिक इस्तेमाल करने वाला जाने वाला computer operating system कौन सा है? पहला में Linux है, दूसरा में विंडोज है, तीसरा में क्रोम ओएस है, फोर्थ में एंड्रॉयड है। क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर विंडोज होगा। क्लियर है तक? ठीक है, इसमें गलत आंसर दिया है, इसमें विंडोज आंसर होगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। What was the first operating system? पहला operating system इसमें से कौन सा है? Linux, Windows, G M N A N A A I O, Android. अब यहाँ पे देखो, पहले छाटोगे Linux तो होगा नहीं, विंडोज तो होगा नहीं, एंड्रॉयड तो आपका ऑपरेटिंग एंड्रॉयड में होता है, मतलब बचा तो यही Unix होता, तो यहाँ पे आप कंफ्यूज होते। अब ये operating system क्या होता है इसके बारे में भी थोड़ा जान लीजिए, ठीक है। देखिए इसके बारे में मैं थोड़ा डिटेल आपके पास लाया हूँ।
विंडोज के रूप में रूप में G M M N A I को हो, पहला operating system प्रतीत होता है जिसे आई बी एम 704 के लिए 20 मतलब 20वीं शताब्दी के मध्यम बीस पचास के दशक में आसपास बनाया गया था। यह एक जनरल मोटर्स रिसर्च डिवीजन द्वारा बनाया गया था। मतलब अगर आपसे पूछे पहला operating system क्या है तो आप इसी का नाम लोगे G M N A A I O, मतलब operating system. ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। बायोस का फुल फॉर्म, बायोस का फुल फॉर्म क्या होगा? Basic input output system, basic input output system. I hope आपको क्लियर हो गया। ठीक है, अगर अगर इस सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो जरूर आप लोग शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें जो इस चैनल में नए हैं। क्लियर है, मैं बार बार बोलूंगा नहीं। अगर आपको इस चैनल को कुछ भी, अगर चैनल से आपको कुछ भी मिलता है, कुछ भी बेनिफिट हो रहा है तो जरूर शेयर करें। ठीक है, what makes an operating system whole, एक operating system को क्या पूरा बना बनाता है? Log file, input device, output device. देखो operating system आप चलाते हो तो operating system में तो सब चीज़ होता है, इनपुट डिवाइस भी होता है, आउटपुट डिवाइस भी होता है, कुछ फाइल भी हम लोग लॉग इन करते हैं, तो ये होगा all of the above. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following does not support more than one program at a time? कौन सा operating system ऐसा है जिसमें एक से दूसरा हम लोग प्रोग्राम को एक बार में रन नहीं कर सकते हैं? डॉस, Linux, विंडोज, Unix. इसमें क्या होगा? सी यू आई किसको बोले थे? C U I M S DOS को बोले थे। सी यू आई किसको बोले थे? एम एस डॉस को बोले थे। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। चलो, which mode loads minimal set of driver when starting Windows? ठीक है, विंडोज शुरू करते समय कौन सा मोड ड्राइवरों के न्यूनतम सेट को लोड करता है? इसमें आपका operating system के बारे में पूछ रहा है कौन लोड करता है, तो हम लोग का सेफ मोड। अच्छा, आंसर पहले आ गया, इसमें सेफ मोड आंसर होगा। क्लियर है, चलो आपका जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है उसी के बेसिस में मैं आज कुछ ऑब्जेक्टिव ज़्यादा नहीं, 10-12 ही होगा। ठीक है, थ्योरी पे ज़्यादा ध्यान दिया हूँ आज इस सेशन में, क्योंकि थ्योरी आपको कहीं मिलता नहीं, इसलिए मैं पहले ही बता दिया। अब अगर operating system में आप कहीं भी कोई भी क्वेश्चन करो तो आपको वहाँ पे सेफ जोन महसूस होगा कि हाँ हमने कुछ पढ़ा है और हम इसका आंसर कर पा रहे हैं। Unix is a operating system, hardware, programming language, none of the. Unix is a operating system. मैंने अभी Unix के बारे में बताया, अब आप जान गए हो तो ये operating system है। चलो next, operating system is collected of, operating system किसका संग्रह है? सॉफ्टवेयर रूटीन का, इनपुट आउटपुट डिवाइस का, हार्डवेयर कंपोनेंट का, ऑल ऑफ these का। क्या होगा इसका answer? D, all of these. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, निम्नलिखित में से operating system नहीं है, इसमें operating system कौन सा नहीं है बता पाइएगा। देखिए फिर यहाँ भी operating system आपको सीखने मिलेगा। पास्कल operating system नहीं है, इसका आंसर डी होगा, बाकी सब operating system है। क्लियर।
Computer system is divided into how many number of component. Computer system में कितने कंपोनेंट को डिवाइड किया गया है? वन टू थ्री फोर। इसका फाइनल आंसर होगा फोर। मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा हूँ, इसीलिए मैं जल्दी जल्दी आपको आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। Operating system is a resident in memory of which part. Operating system जो होता है वो किस मेमोरी का किस भाग में होता है? अब बताओ, जो सिस्टम को ऑपरेट करेगा, जो सिस्टम को ऑपरेट करेगा वो ऊपर में होगा ना, मेमोरी का सबसे ऊपर में होगा ना, इसका दर्जा ऊपर में होगा ना, तो option C is correct answer, ठीक है। Is an example of single user operating system. फिर से आया सिंगल यूजर operating system, और मैंने फिर अभी बताया था C U I character user interface is a single user operating system, तो इसमें एम एस डॉस होगा। क्लियर है यहाँ तक? ओके, तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको कुछ भी अगर इस सेशन में मिला होगा, बेनिफिट लगा होगा तो ज़रूर शेयर करें, ठीक है। आपको क्या सेशन कैसा लगा जरूर कमेंट बत-, बताएं, और अगर कुछ आप एडवाइस देना चाहते हो तो एडवाइस भी दे सकते हो कि हम लोग नेक्स्ट टॉपिक किस पे लाए। तो चलिए मिलते हैं।